छत्तीसगढ़ प्रदेश के 12 समुदाय को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने हेतु पांचवा संशोधन विधेयक 2022 पर लोकसभा में चर्चा करते हुए बस्तर सांसद दीपक बैज ने केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा और कहा, लंबे अरसे से केंद्र सरकार में लंबित आरक्षण की मांगों को लेकर इन जातियों के लोगों का सपना पूरा हुआ। छत्तीसगढ़ राज्य के 12 जातियों को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने पर बस्तर सांसद दीपक बैज ने सरकार का समर्थन किया।
मैं पूछना चाहता हूं कि इस सरकार को माननीय मंत्री जी से क्या आरक्षण प्राइवेट सेक्टर, क्या आरक्षण प्राइवेट सेक्टर जिस तरह से लगातार करते जा रहे हैं, क्या प्राइवेट सेक्टर को कोई आरक्षण के लिए आप कोई मापदंड तय करेंगे कि हमारा सरकारी उपक्रम भी हमारा प्राइवेट अगर सेक्टर कर रहे हैं, उस प्राइवेट सेक्टर में भी आरक्षण क्या लागू होगा? क्या इसके लिए सरकार बिल लाएगी? क्या इसके लिए विधेयक लाएगी? आप, मैं तो आपके माध्यम से निवेदन करता हूं कि सरकार विधेयक लाना चाहिए, बिल लाना चाहिए, ताकि हमारा प्राइवेट सेक्टर में भी हमारे आदिवासियों को, हमारे लोगों को, हमारे ओबीसी को इसको फायदा मिलना चाहिए। लेकिन प्राइवेट सेक्टर होने के बाद इसका लाभ नहीं मिल रहा है। निश्चित रूप से माननीय चेयरमैन साहब, छत्तीसगढ़ सरकार ने आदिवासियों को लिए, आदिवासी को उठाने, उठाने के लिए बेहतर काम किया। एक समय हम लोगों ने देखा है माननीय चेयरमैन साहब कि हमारा बस्तर जैसे आदिवासी अंचल, हमारे जैसे, जैसे बस्तर के लोगों को जहां सात प्रकार के समर्थन मूल्य हमारे माइनर प्रोडक्ट खरीदा जाता था, आज हमारी सरकार छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री माननीय भूपेश बघेल ने पैंसठ प्रकार लघु वनोपज के आज समर्थन मूल्य पे खरीदी कर रहा है, ताकि सरकार खरीदी कर रही है। तो जहां तेंदु हो, तेंदु अपना तेंदु पत्ता, तेंदु पत्ता का रेट हो, हम बयालीस, हम पच्चीस सौ से चार हजार हमारी सरकार देने का काम कर रही है, ताकि वहां के आदिवासियों को हमारी सरकार मजबूत कर सके। तो एक और दो दिसंबर को विधानसभा का विशेष सत्र आह्वान किया, बुलाने का काम किया और आरक्षण बिल पेश कर वृहद चर्चा के बाद आरक्षण बिल पास हुआ और आरक्षण बिल पास हुआ। उस आरक्षण बिल में आदिवासियों को बत्तीस परसेंट देने का परसेंट देने का पास हुआ, ओबीसी को सत्ताईस परसेंट, एससी को तेरह परसेंट और जनरल को चार परसेंट देने का पास हुआ। माननीय चेयरमैन साहब, और इसी के साथ शासकीय संकल्प भी पास हुआ इसी आरक्षण के संबंध में, लेकिन हमारा राज्य सरकार ने पास किया, विधानसभा में पास हुआ, बहुमत के साथ पास हुआ, बड़ी चर्चा के साथ पास हुआ, लेकिन जब पास होके बिल स्वीकृति के लिए राज्यपाल पास राजभवन गया, वही माननीय राज्यपाल महोदय करते थे कि आप, आप विधानसभा बुला ले, आप ला ले, मैं तुरंत हस्ताक्षर करने को तैयार हूं। हमारा सरकार ने विधानसभा बुलाकर पास किया, राजभवन हमारा बिल गया, लेकिन आज तक राजभवन में हमारा आरक्षण का बिल लटका हुआ है। आज तक माननीय राज्यपाल ने दस्तखत तक नहीं किया है। माननीय, माननीय चेयरमैन साहब, इससे लगातार आदिवासियों में आक्रोश हो रहा है, वहां के लोगों में आक्रोश हो रहा है, वहां जनता आक्रोश हो रही है कि हमारा आरक्षण बिल लटक गया है, हमारा आरक्षण बिल विधानसभा में पास होने के बाद राजभवन में पास नहीं हो रहा है। ये लगातार लोगों में आक्रोश हो रहा है।